नमस्कार दोस्तों, Mission ART के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत व अभिनंदन। आज हम EMRS के अंदर जो आर्ट का जो पेपर हुआ था उस पेपर की एनालिसिस करने वाले हैं। ये पेपर 24 दिसंबर 2023 को हुआ था। अगर देखा जाए इस पेपर के बारे में तो इस पेपर में वो सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं जो हमारे नेट की टेस्ट सीरीज के अंदर सारे के सारे क्वेश्चन डाले हुए हैं। अगर किसी विद्यार्थी ने हमारे नेट की टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर रखी है तो वहां से उसको इमेज वाले और इसके अलावा जितने भी क्वेश्चंस हैं वो सारे क्वेश्चन वहां से पूछे गए हैं। तो आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आप Mission ART से एक बार जरूर जुड़िए। करते हैं इसमें प्रश्न संख्या। वैसे देखा जाए तो इसमें जो एक से लेकर के 40 तक के क्वेश्चन थे वो जनरल क्वेश्चन थे और सब्जेक्ट के क्वेश्चन है वो 41 नंबर से स्टार्ट हुए हैं। और इसमें बीच-बीच में कुछ ऐसे क्वेश्चंस भी थे जो अपने चित्रकला से संबंधित या आर्ट से संबंधित नहीं थे, तो उन क्वेश्चंस को भी हमने हटा दिया है। पहला प्रश्न यानी क्वेश्चन संख्या 41, निम्नलिखित में से कौन कंपनी शैली का केंद्र नहीं रहा है? तो कंपनी शैली केंद्र की बात करें तो उनमें मुर्शिदाबाद, लखनऊ और पटना तो रहा है। कौन सा नहीं रहा इसमें? मैसूर है जो नहीं रहा था। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी शैली पहाड़ी शैली नहीं है? इनमें से कौन सी शैली है जो पहाड़ी नहीं है? तो बसोली, कुल्लू, कांगड़ा, इसके अलावा बात करें तो चंबा और गुलेर, ये तो पहाड़ी शैलियां थी। और इसमें जो ऑप्शन है किशनगढ़, ये नहीं है, ये किशनगढ़ है, ये राजस्थानी शैली है, यानी राजस्थानी शैली की क्या है, एक उप शैली है। आगे वाले प्रश्न की तरफ चलें। गोवर्धन पर्वत को उठाते हुए कृष्ण एक मुगल लघु चित्र है, एक पांडुलिपि का जिसका नाम है, यानी गोवर्धन पर्वत को उठाते हुए कृष्ण, ये तस्वीर है जो हमारी टीम ने लगा दी है। आप इन तस्वीरों को देखिए। इसी प्रकार से तस्वीर देखते हुए क्वेश्चंस को याद करना चाहते हो तो Mission ART ऐप से जुड़ जाइए। इसका ये पूछ रहे हैं कि गोवर्धन पर्वत को उठाते हुए कृष्ण एक मुगल लघु चित्र है, ये किस पांडुलिपि का है? तो ये है हरिवंश पुराण का। कौन सा कलात्मक क्रियाकलाप सिंधु घाटी सभ्यता के विभिन्न स्थलों में नहीं पाया गया है? नहीं पाया गया है, ये प्रश्न बहुत बार पूछे जाते हैं। मृदभांड क्रम, यानी ये तो मिलते हैं, मृदभांड मिलते हैं, मूर्तिकला के भी उदाहरण मिले हैं, आभूषण भी मिले हैं। यहां से चित्रकला के जो अवशेष है, जो उदाहरण है, जो हमें नहीं मिले हैं। जहांगीर मेडोना की तस्वीर पकड़े हुए, ये जहांगीर मेडोना की तस्वीर पकड़े हुए ये चित्र है, आप देख लीजिए। नामक चित्र के चित्रकार कौन थे? तो इस चित्र के चित्रकार थे अबुल हसन।
निम्नलिखित में से कौन सी शैली दक्षिणी शैली नहीं है? दक्षिणी शैली की बात करें या दक्षिणी शैली की बात करें तो उनमें बीजापुर है, अहमदनगर है, गोलकुंडा है और दो स्थल और आते हैं, एक बिरार और दूसरा बीदर। इसमें कौन सा नहीं है? तो इसमें ये जो मालवा है ये दक्षिण शैली का भाग नहीं है। निम्नलिखित में से कौन कला का तत्व नहीं है? यानी इनमें से कौन सा है जो कला का तत्व नहीं है? अजंता चित्र निर्माण में प्रथम रेखांकन किस रंग से किया गया? तो अजंता चित्र निर्माण में प्रथम रेखांकन की बात करें तो यह किया गया था किससे? लाल गेरू रंग से। यानी इसे आप इंग्लिश में देखोगे तो मिलेगा आपको red ochre, red ochre colour. Ajanta की गुफाएं किस नदी के किनारे स्थित है? तो अजंता की गुफाएं हैं ये बाघोरा नदी के किनारे स्थित है। जहांगीर के शासनकाल के चित्रों की किनारियां सुनहरे रंग फूल पत्ती से सुसज्जित होते थे, जिन्हें कहा जाता था, यानी इनको क्या कहा जाता था? तो इनको कहा जाता था हाशिया। अगर विभागीय आंसर की आने के बाद कुछ क्वेश्चंस अगर चेंज होते हैं तो हम उन क्वेश्चंस के आंसर हैं वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, वहां आप देख लीजिए। हालांकि हमारी टीम ने पूरी कोशिश की है कि आपको मैक्सिमम सही से सही क्वेश्चन का आंसर बताया जाए। दृश्य कला के मूल रूप को आरंभ से सीखने के लिए सबसे पहले अभ्यास किसकी होनी चाहिए? तो सबसे पहले अभ्यास है वो किसकी होनी चाहिए? ये होनी चाहिए स्केचिंग की। चित्र निर्माण में जल से बार बार रंग को धोने की प्रक्रिया कहलाती है, तो ये क्या कहलाती है? चित्र को बार बार यानी रंग को बार बार जल रंग से बार बार रंग को धोने की जो प्रक्रिया है उसको कहा जाता है वो चित्रण। सबसे अधिक समृद्ध लुभावनी योजना जो एक असाधारण पांडुलिपि है शाहजहां के शासन काल को, यानी शाहजहां के शासन काल की सबसे प्रसिद्ध या लुभावनी योजना की एक पांडुलिपि है, वो कौन सी है? वो है पद शाह नामा यानी पाद शाह नामा। मेवाड़ शैली की उत्पत्ति चावंड में चित्रित रागमाला चित्रों से मानी जाती है। सन 1605 ईस्वी में जिसके चित्रकार कौन थे? यानी जो मेवाड़ में चावंड से रागमाला के जो चित्र मिले हैं उन चित्रों के चित्रकार कौन थे? तो उनके चित्रकार थे निसारदीन। निम्नलिखित में से किस सतह पर अजंता की गुफा चित्रण नहीं हुआ है? यानी अजंता के जो गुफा चित्र है वो किस सतह पर नहीं बने हैं? तो छत में बने हैं, दीवार पे भी बने हैं और इसके अलावा स्तंभों पर भी बने हैं। ये कहाँ नहीं बने हैं? ये जमीन पर नहीं बने हैं।
इनमें से किस माध्यम में पर्याप्त बंधक नहीं होता है? इनमें से किस माध्यम में बंधक यानी बाइंडर्स का प्रयोग नहीं होता है? तो बाइंडर्स का जो प्रयोग है ये ड्राई पेस्ट में नहीं होता है, क्योंकि इसको क्या करना पड़ता है, इसको फिक्स करना पड़ता है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। प्रारंभिक मुगल लघु चित्रकला शैली पर देशीय विषय वस्तु और चित्रकला शैली के साथ प्रभाव था, यानी प्रारंभिक मुगल लघु चित्रकला पर कौन सी कला शैली का प्रभाव था? तो यहाँ पर फारसी शैली का क्या रहा था, प्रभाव रहा था। सिंधु घाटी सभ्यता का चित्रित मृदभांड किस विधि से बनाया गया? तो वहां पर जो मृदभांड है वो चित्रित किए गए हैं, तो वो किस पे बनाए गए थे? वो कुम्हार की चाक पर बनाए गए थे। हड़प्पा की सामाजिक व्यवस्था थी, तो हड़प्पा की सामाजिक व्यवस्था अगर हम देखें तो ये जाति और वर्ण आधारित थी। निम्नलिखित में से किस शैली में बुद्ध को मानवाकृतियों में दिखाने जाने लगा? यानी भगवान बुद्ध को मानवाकृतियों के रूप में कहां पर दिखाया जाने लगा था? तो ये दिखाया जाने लगा था मथुरा में। लक्ष्मा गौड़ द्वारा रचित आदमी औरत व पेड़ एक है, ये चित्र है, आप देख सकते हो, आदमी औरत और पेड़, ये क्या है? ये के लक्ष्मा गौड़ का किस प्रकार का चित्र है? ये एक छापा चित्र है। चौगान खेलती राजकुमारियां लघु चित्र किस चित्रकला शैली से संबंधित है? आप चित्र को देख सकते हो। ये जो लघु चित्र है ये राजस्थान की जोधपुर शैली से संबंधित है। अगर आप इन चित्रों को देखते हुए तैयारी करना चाहते हो तो आप Mission ART ऐप में टेस्ट सीरीज चल रही है, किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स हो उसकी तैयारी वहां पर प्रॉपर आपको करवाई जाती है। अगर आपको ज्वाइन करने में किसी भी प्रकार की समस्या आ रही है तो स्क्रीन पर जो नंबर चल रहे हैं उन नंबर्स पे आप कॉल करिए और जुड़ने के लिए संपर्क कीजिए। आगे चले, वो चित्रण का प्रमुख तकनीकी विशेषता है। वो चित्रण की जो प्रमुख तकनीकी विशेषता है वो क्या है? वो उसमें क्या होता है? बार बार धोना होता है, तो रंग को बार बार धोना। लक्ष्मी नारायण मंदिर खजुराहो की शैली है, यानी लक्ष्मी नारायण मंदिर जो खजुराहो में ये कौन सी शैली का है? तो ये जो मंदिर है ये चंदेल शैली का है, यानी चंदेल राजवंश के समय बनाया गया था। मूर्तिकार डीपी राय चौधरी की मूर्ति श्रम की विजय में कुल कितने मानवाकृति को दिखाया गया है? तो इसमें कितनी थी? चार मानवाकृति हैं, आप देख सकते हो, एक दो तीन और चार। और ये चारों कौन थे? ये राजमिस्त्री थे। ये जो क्वेश्चंस हैं, जो इमेज वाले और जितने भी ये अपनी कृतियां पूछी गई है, सारी की सारी कृतियां नेट की जो टेस्ट सीरीज चल रही है उनमें से ये क्वेश्चन उठाए गए हैं सीधे सीधे।
सोलहवीं शताब्दी में कौन सा धर्म भक्ति आंदोलन के रूप में पश्चिम, उत्तर व मध्य भारत में लोकप्रिय हो गया था? तो ये कौन सा हो गया था? ये जो वैष्णव धर्म है ये हो गया था। निम्नलिखित में से अजंता की गुफा संख्या नौ का समय क्या है? अजंता की गुफा संख्या नौ की बात करें तो अजंता की गुफा संख्या नौ का जो समय है ये माना जाता है द्वितीय शताब्दी ईसा पूर्व, क्योंकि अजंता की गुफाओं का निर्माण है जो जो दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व में ही स्टार्ट हुआ था और जो सबसे प्राचीन गुफाएं मानी जाती है वो गुफा संख्या नौ और दस को ही माना जाता है, इसलिए द्वितीय शताब्दी ईसा पूर्व की है, ये इसका सही आंसर होगा। आगे वाले प्रश्न की तरफ चले। कौन सा कथन सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में सही है? सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में बात करें तो इसमें जो सही कथन है वो है वे पशुपति की पूजा करते थे। बिल्कुल ये पशुपति की पूजा करते थे। कांगड़ा क्षेत्र में लघु चित्रकला पल्लवित एक विशिष्ट शासक के संरक्षण में वह थे, यानी कांगड़ा शैली की जो लघु चित्रकला है वो किसके शासनकाल में पल्लवित हुई थी? उस शासक का नाम है क्या? राजा संसार चंद। सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा एकमात्र स्थल है जहां किलाबंदी नहीं की गई थी? यानी जो नगर टीला है, दुर्ग टीला है, वो इनमें से कौन से स्थान पर नहीं किया गया था? तो ये कहां नहीं किया गया? ये चन्हूदड़ो में नहीं किया गया था। किस नदी के तट पर हड़प्पा समृद्ध हुआ? यानी हड़प्पा जो सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल है ये किस नदी के किनारे है? तो हड़प्पा है, ये हड़प्पा रावी नदी के किनारे स्थित है। सिंधु घाटी का कौन सा स्थल वर्तमान में पाकिस्तान में अवस्थित है? तो वर्तमान में पाकिस्तान में इनमें से देखा जाए तो ये कौन सा है? ये हड़प्पा है जो वर्तमान में कहाँ है? पाकिस्तान में है। मूर्तिकार पीवी जानकीराम द्वारा बनाई गई मूर्ति कौन सी? गणेश में, गणेश के हाथ में कौन सा वाद्य यंत्र है? ये गणेश की मूर्ति है, इस मूर्ति को आप देख सकते हो। इसकी मूर्तिकार कौन है? पीवी जानकीराम है। और इसके हाथ में क्या है? इसके हाथ में अगर आप देखोगे तो यहां पर आप देखोगे, यहां पर आपको क्या मिलेगा? वीणा देखने को मिलेगा। यानी इसके हाथ में क्या है? वीणा है। यह प्रश्न भी नेट की टेस्ट सीरीज से लिया गया है। आगे चलते हैं। इनमें से किस बंधक का प्रयोग टेम्परा में नहीं किया जाता? टेम्परा रंगों में इनमें से किसका प्रयोग नहीं होता है? तो इसमें जो बबुल गोंद है इसका प्रयोग है जो टेम्परा में नहीं होता है।
अजंता की पद्मपाणि बोधिसत्व चित्र किस काल की है? तो अजंता में पद्मपाणि बोधिसत्व ये जो चित्र है ये किस काल की आप देख सकते हो। ये चित्र कहाँ है? ये अजंता की गुफा संख्या एक में है। और अजंता की गुफा संख्या एक और दो जिनका निर्माण हम गुप्त काल में मानते हैं। और गुप्त काल से देखा जाए तो गुप्त काल का जो समय है वो पांचवी शताब्दी ईस्वी का माना जाता है। इसलिए जो इसका सही आंसर है वो क्या होगा? लगभग पांचवी शताब्दी ईस्वी इसका है जो सही आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन से मंदिर का भाग नहीं है? यानी ये जो चार नाम दिए गए हैं इनमें से मंदिर का भाग कौन सा नहीं है? शिखर होता है, गर्भगृह होता है, कलश होता है, हर्मिका है। ये हर्मिका किसमें होती है? ये होती है स्तूप में। तो यही इसका क्या नहीं होगा, आ, मंदिर का सही भाग नहीं होगा। इसका सही उत्तर है जो होगा हर्मिका। राग हिंडोल चित्र में गुंबदों पर बेल बूटों के काल से सुसज्जित पृष्ठभूमि जिस शैली का प्रभाव प्रदर्शित करती है वह है, वह कौन सी है? तो वह है फारसी शैली। इनमें से किस चित्रकार ने कला भवन शांति निकेतन में कला की शिक्षा दी? तो कला भवन शांति निकेतन में कला की शिक्षा किसने दी थी? नंदलाल बोस के द्वारा दी गई। नंदलाल बोस द्वारा चित्रित पार्थ सारथी का माध्यम है। पार्थ सारथी नंदलाल बोस का बहुत प्रसिद्ध चित्र है और इसका जो माध्यम है वो कौन सा है? जल रंग है। इनमें से किस गुफा में त्रिमूर्ति की मूर्ति है? त्रिमूर्ति की मूर्ति की बात करें तो बहुत फेवरेट क्वेश्चन है, कोई भी कॉम्पिटेटिव का एग्जाम लगे ये प्रश्न जरूर पूछा जाता है। और ये कहां में, कहां पर है ये त्रिमूर्ति? ये है एलिफेंटा की गुफाओं में। मुगल लघु चित्रकला शैली का कलात्मक शिखर देखा जाता है। कलात्मक शिखर देखा जाता है मतलब प्रश्न ये पूछ रहा है कि मुगल चित्रकला का स्वर्ण काल है वो किस राजा का काल था, जिसके शासन काल में वह शासक कौन था? यानी मुगल लघु चित्रकला का जो स्वर्ण काल है वो किस शासक का काल रहा था, ये प्रश्न पूछ रहा है। तो इसका सही आंसर होगा जहांगीर। राजपूत लघु चित्र चित्रित किए गए थे, तो राजपूत लघु चित्र है ये हस्त निर्मित कागज पर चित्रित किए गए थे। तो प्रश्न इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर तीन। Indian Society of Oriental Art के संस्थापक संस्थापक। Indian society of oriental art के संस्थापक थे। संस्थापक कौन थे सबको पता है, सन 1907 में इसकी स्थापना की गई और इसके संस्थापक थे अवनींद्रनाथ टैगोर और गगनेंद्रनाथ टैगोर। इसके अलावा वो दोनों ऑप्शन में नहीं है, तो फिर इनके सहयोगी कौन थे? इनके सहयोगी थे कौन? ईवी हेवल। तो यहाँ इसका जो सही आंसर है वो क्या माना जाएगा? ईवी हेवल माना जाएगा। चित्र यात्रा का अंत में किस शैली का प्रभाव दिख रहा है? यात्रा का अंत ये चित्र है। अभी पीछे एग्जाम लगी थी, एक केवीएस की लगी थी, उस केवीएस के एग्जाम में ये प्रश्न पूछा गया था। तो इसके बारे में यानी यात्रा के अंत नामक चित्र है, ये अवनींद्रनाथ टैगोर का बहुत ही प्रसिद्ध चित्र है। किस शैली का प्रभाव है? तो इस चित्र पर पहाड़ी और मुगल शैली का प्रभाव है। भारत में अपना शासन पुनः स्थापित कर हुमायूं दो फारसी चित्रकारों को साथ लाए थे, वे कौन थे? वे मीर सैयद अली और ख्वाजा अब्दुल समंद क्या थे? सिराजी थे। तो मीर सैयद अली और ख्वाजा अब्दुल समंद सिराजी, ऑप्शन नंबर तीन। चोलकालीन नटराज की मूर्ति में शिव की भंगिमा है। चोलकालीन नटराज मूर्ति, बहुत बार ये प्रश्न पूछा जाता है, इसकी भंगिमा क्या है? इसकी भंगिमा है अतिभंग। मुगल लघु चित्रकला शैली का विकास हुआ। मुगल लघु चित्रकला शैली का जो विकास है, इसका जो समय माना जाता है वो सोलहवीं से उन्नीसवीं शताब्दी माना जाता है। तो आप देख सकते हो सोलहवीं के से मध्य उन्नीसवीं शताब्दी तक, ऑप्शन नंबर दो। इनमें से किस रंग को फिक्स करने की जरूरत पड़ती है? ये क्वेश्चन देखा जाए तो रिपीट हुआ है, ऐसा ही पहला क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है और इसका सही आंसर होगा ड्राई पेस्ट कलर। लघु चित्र राग मेघ किस पहाड़ी शैली से संबंधित है? तो राग मेघ की बात करें तो ये राग मेघ चित्र है, ये कांगड़ा शैली से संबंधित है। बंगाल शैली की विशेषता थी। बंगाल शैली की बात करें तो बंगाल शैली है ये जल रंग से कार्य करते थे, यानी इसमें जल रंग से कार्य होता था। तो ऑप्शन नंबर जो चार है वो इसका सही उत्तर होगा। गंगा अवतरण मूर्ति के दाएं भाग में, यानी दायां भाग आपको इधर देखोगे, इधर दाएं भाग में किस विशालकाय जानवर को दिखाया गया है? तो यहां पर देखो आपको क्या दिखाया गया है, यहां पर दिखाया गया है हाथी। तो यहां विशालकाय जो जानवर है वो क्या है? हाथी है। ये इमेज पेपर्स में नहीं आए थे, हमारी टीम ने लगाई है। और आप इसी प्रकार क्वालिटेटिव एजुकेशन प्राप्त करना चाहते हो तो आप Mission ART से जुड़िए। Mission ART अपनी क्वालिटी के लिए ही जाना जाता है।
आगे वाले प्रश्न की तरफ चले। स्थिर चित्रण अध्ययन में वस्तु का आभासी गोलाई लाया जाता है, तो वस्तु का आभासी गोलाई लाया जाता है किससे? छाया और प्रकाश से। और इसके अलावा अगर मैं एक चीज और आपको बता देता हूं, यही नहीं, जितने भी ड्राइंग के पेपर्स हुए हैं, चाहे नेट के हो, केवीएस के, एनवीएस के, डीएसएसबी के, राजस्थान के आरपीएससी की बात करें, यूपी टीजीटी पीजीटी की बात करें, तो सभी पेपर्स हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट इसी प्रकार से डिटेल में हल करवाने वाले हैं। हमारी सीरीज है जो लगातार चल रही है। आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और कमेंट जरूर करें। और अगर आप ये पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हो तो Mission ART ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, वहां पर आपको ये पैनल पीडीएफ भी प्राप्त हो जाएगी। अगला प्रश्न है, माध्यमिक स्तर पर कला को किन विषयों के साथ एकीकृत कर सकते हैं? ये देखा जाए तो टीचिंग एप्टीट्यूड के अंतर्गत ये क्वेश्चन आता है, तो इसमें आप देख सकते हो कला को सभी विषयों के साथ एकीकृत किया जा सकता है, ऑप्शन नंबर तीन। कला से जुड़ते समय शिक्षार्थी निम्नलिखित में से नहीं गुजरता है। कला से जुड़ते समय विद्यार्थी कौन सी प्रक्रिया से नहीं गुजरता है? इसमें क्या है, विद्यार्थी रटता नहीं है, रटने की प्रक्रिया से नहीं गुजरता है। कला शिक्षा की नींव कैसे रखी जाती है, विशेषकर प्राथमिक स्तर पर? तो प्राथमिक स्तर पर कला शिक्षा की नींव रखी जाती है क्रिएटिव यानी रचनात्मक अभिव्यक्ति के साथ। कला एकीकृत सीखने में कला को कहा गया है, कला को क्या कहा गया है? कला को कहा गया है शैक्षिक उपकरण। कला एकीकृत शिक्षा किसके विकास में मदद करती है? तो एकीकृत शिक्षा के अंतर्गत बात करें तो कला है जो संज्ञानात्मक, मनोप्रेरणा व भावनात्मक कार्य क्षेत्र में क्या करती है, ये वृद्धि करती है या मदद करती है। अजंता के फ्रेस्को शैली के चित्र पद्मपाणि बोधिसत्व किस भंगिमा में दर्शाया गया है? ये तस्वीर आई थी, आप देख सकते हो। इसमें भंगिमा पूछ रहा है, तो भंगिमा एक, दो और वापस तीन, तो कौन सी? त्रिभंग। तो कौन सी भंगिमा हो गई? त्रिभंग भंगिमा हो गई। डिटेल क्लासों में हमने बताया है अतिभंग जो मुद्रा है वो कौन सी होती है, त्रिभंग कौन सी होती है, द्विभंग कौन सी होती है। इसके अलावा बात करें तो और भी जितनी भी मुद्राएं हैं वो सारी की सारी हमने बता रखी। किसकी शादी की बारात का चित्रण दी गई तस्वीर में किया गया है? ये चित्र है, आप देख सकते हो। तो ये दारा शिकोह की बारात नामक जो शीर्षक है, इसका ये दृश्य है जो इसमें दिखाया गया है।
आप देख सकते हो सिंह शीर्ष लॉइन कैपिटल के शीर्ष फलक पर घोड़े, सांड और हाथी के अलावा कौन सा जानवर दर्शाया गया है? इसमें क्या है? सिंह शीर्ष स्थल पर घोड़े, सांड और हाथी के अलावा क्या सिंह है? क्या दर्शाया गया है? सिंह यानी शेर है जो दर्शाया गया है। तस्वीर में दर्शाए गए राजस्थानी शैली के चित्र को पहचाने जो साहबदीन द्वारा चित्रित है। तो साहबदीन द्वारा इनमें से कौन सा चित्र है जो चित्रित है? ये है चित्र, और चित्र का नाम आपको बताना है क्या है? ये है मारू रागिनी नामक प्रसिद्ध चित्र। चोल शैली की कांस्य मूर्ति नटराज के ऊपरी दाएं हाथ में डमरू दर्शाया गया है, ऊपरी बाएं हाथ में क्या दर्शाया गया है? आप इस मूर्ति को देखिए, इसमें यह कह रहा है कि नटराज की ऊपरी दाएं हाथ में, यानी ऊपर का ये जो दायां हाथ है, इधर क्या है? इधर डमरू दर्शाया गया है। तो ये कह रहा है ऊपर के बाएं हाथ में, ऊपर का बायां हाथ कौन सा ये है, इसमें क्या दर्शाया गया है? तो इसमें दर्शाया गया है अग्नि। क्या दर्शाया गया है? अग्नि दर्शाया गया है। मूर्ति शिल्प संथाल परिवार में कितनी मानवाकृतियां दर्शाई गई है? ये संथाल परिवार है, इसमें आप देख सकते हो कितनी मानवाकृतियां हैं। तो एक मानवाकृति, इसके अलावा ये दूसरी मानवाकृति और यहाँ तीसरी मानवाकृति एक बच्चे की है। और यहाँ पर क्या है? कुत्ता। कुत्ता किसमें नहीं आता? ये मानव आकृति में नहीं आता है। इसलिए संथाल परिवार में जो मानव आकृतियों की संख्या है वो कितनी है? वो है तीन। दक्षिणी लघु चित्र यानी दक्षिणी चित्रकला की बात करें, पोलो खेलते हुए चांद बीबी किस शैली से संबंधित है? तो ये जो चित्र है आप तस्वीर देख सकते हो, ये चित्र है जो बीजापुर शैली, गोलकुंडा शैली का बहुत ही प्रसिद्ध चित्र है। बीजापुर का नहीं है, राजस्थान की किताबें जो प्राचीन किताबें थी वो इसको क्या मानती थी? बीजापुर मानती थी। जबकि एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग बात करें तो इसका जो सही आंसर होगा वो कौन सा होगा? गोलकुंडा ही होगा। आगे वाले प्रश्न की तरफ चले। सिंधु घाटी में पाई गई नर्तकी की छोटी सी मूर्ति को बनाया गया है। तो सिंधु घाटी सभ्यता में ये जो कांस्य की जो नर्तकी है, इस नर्तकी की बात करें तो ये कौन से माध्यम में बनाया गया है? ये कांस्य माध्यम में बनाया गया है। इसी के साथ ये पेपर है जो कंप्लीट हो जाता है। कुछ क्वेश्चंस थे जो हमें नहीं मिले, हमें प्राप्त नहीं हुए, इसलिए हम उनके आंसर आपको नहीं बता पाए क्योंकि क्वेश्चन ही हमारे पास उपलब्ध नहीं हुए। आप लगातार हमसे जुड़िए, हम आपसे वादा करते हैं कि ड्राइंग में आपको बेस्ट से बेस्ट कंटेंट उपलब्ध करवाने की कोशिश करेंगे। मिलते हैं इसी प्रकार अन्य महत्वपूर्ण पेपर्स और महत्वपूर्ण जानकारियों के साथ। तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत।